नमस्कार, lead India Publishers Association में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं डॉक्टर तरुणा एस गौड़। काफ़ी लंबे समय बाद ये वीडियो आया है। सब जानते हैं कि क्या हालात हैं पूरी दुनिया, पूरे भारत के अंदर कोविड का एक पूरा महामारी का जो भयंकर स्वरूप हमने देखा है वो सबने देखा। पिछले साल जो लॉकडाउन था उसके अंदर जो डेथ्स थे, जो मृत्यु हुई थी कोविड के कारण, वो सिर्फ एक आंकड़े थे, लोगों को नहीं पता था कि कौन मरा। लेकिन इस बार सबको पता था कि उसके कोई दोस्त, उसके कोई जानने वाले या उसके कोई रिश्तेदार कोविड की वजह से इस दुनिया से चले गए। बहुत सारी परेशानियां देखी, लेकिन फिर भी जो काम है वो तो चलते ही रहते हैं। फिलहाल इस बीच में पत्रकारों ने भी काफ़ी कुछ सहा और देखा। हालांकि सरकार ने उन्हें कभी भी कोरोना वॉरियर नहीं माना और जो उनकी डेथ है उसको उस तरह से नहीं देखा गया कोरोना वॉरियर्स की तरह। लेकिन फिर भी सूचना और प्रसारण मंत्रालय और पत्र सूचना कार्यालय यानी पीआईबी ने एक अभी एक समिति गठित की, जिसके उन्होंने एक अध्यक्ष बनाए हैं जो सूचना प्रसारण मंत्रालय के सचिव हैं Amit Khare, उनको अध्यक्ष बनाया। उन्होंने कुछ प्रस्ताव दिए जिसमें कहा कि जो जर्नलिस्ट Covid-19 की वजह से मारे गए उनके परिवारों को कुछ ना कुछ सहायता राशि मिलनी चाहिए। इसी के तहत एक ये योजना शुरू की गई है जो पहले से ही चलती है केंद्र सरकार की पत्रकार कल्याण योजना। उसके अंतर्गत अब वो पत्रकार जो कि Covid-19 के कारण इस दुनिया में नहीं रहे, उनके परिवारों को कम से कम 5 लाख सहायता राशि मिलेगी। इस राशि को किस तरह आवेदन करना है उसका हम एक लिंक अपने इस वीडियो के अंदर दे रहे हैं, वो आप वीडियो लिंक में डिस्क्रिप्शन में जाकर देख सकते हैं। पीआईबी की वेबसाइट पर जाके एक फॉर्म भरना होता है, उसके बाद पत्रकार कल्याण योजना से जो भी आपको राशि, सहायता राशि होगी वो पत्रकारों के परिवार को मिलेगी। जो 2019 से 20 के दौरान थे उसमें पत्र सूचना कार्यालय और सूचना प्रसारण मंत्रालय की एक समिति ने खुद से संज्ञान लेते हुए नोटिफाई किया ऐसे पत्रकारों की पहचान की जिनकी मृत्यु Covid-19 से हुई थी। तो 2019 और 20 के दौरान ऐसे 26 पत्रकार थे और 2020 से 21 के बीच करीबन 41 पत्रकार थे। तो टोटल 67 लोगों को, 67 पत्रकारों के परिवारों को ये राशि दी जानी है। इसके अलावा 11 और ऐसे आवेदन उनके पास पहुंचे जिन पर विचार किया जा रहा है। यदि कोई भी व्यक्ति, कोई भी पत्रकार जिसको आप जानते हैं या फिर वो खुद पत्रकार के परिवार से संबंधित हैं, तो वो पत्र सूचना कार्यालय की वेबसाइट पर जाकर इसको आवेदन को भर सकते हैं और सहायता राशि को पा सकते हैं। बस हमारा इतना कहना है कि हम लोग कोरोना वॉरियर की श्रेणी में रखे गए हों या ना रखे गए हों, लेकिन हम फ्रंट लाइन वर्कर ही हैं।
अस्पतालों की रिपोर्टिंग हमने की और गांव-गांव, शहर-शहर जाके हमने ऐसे-ऐसे कोनों में जाकर रिपोर्टिंग की है जहां जाना आम लोगों के लिए संभव नहीं था। उनकी तकलीफ़ों को फिर बयान किया है। तो यदि हम सुरक्षित रहेंगे तभी इस तरह की खबरें बाहर आ पाएंगी। अपनी सुरक्षा के लिए जो उपाय हैं, जो गाइडलाइंस हैं कोविड की, उनका पालन कीजिए। इसके अलावा बहुत सारी चीज़ें हैं आयुर्वेद में, किसी अच्छे आयुर्वेदाचार्य के संपर्क में आइए और जो भी इम्यूनिटी बूस्टर हैं या फिर जो काढ़ा वगैरह वो दे रहे हैं उनको फॉलो कीजिए। एलोपैथ तुरंत तो जान बचा सकता है, लेकिन आयुर्वेद आपको हमेशा के लिए स्ट्रांग बना के रखता है। तो बस इतना ही कहेंगे कि आप भी सुरक्षित रहिए और सबको सुरक्षित रहने में मदद कीजिए। Covid-19 के दौरान जितने भी पत्रकार, उनका निधन हुआ, उनके प्रति हमारी गहरी संवेदनाएं हैं। हम उनके परिवारों के प्रति संवेदना व्यक्त करते हैं और ईश्वर से कामना करते हैं कि उन्हें कोई तकलीफें ना आए।